आज हम इस वीडियो में बात करेंगे यदि आप क्लिनिक का काम कर रहे हैं या आपका नया नया क्लिनिक है आप इंजेक्शन लगाती हैं तो ये बात आपको बहुत अच्छे डंग से पता होने चाहिए इंजेक्शन तोड़ना एंपल तोड़ना एक बहुत बड़ी कला मानी जाती है कुछ लोग क्या करते हैं कि क्लिनिक का काम करते हैं तो वो तोड़ने के लिए या तो ये कोई बायल होती है बायल का इस्तमाल करते हैं कि ऐसे किया और इसको तोड़ दिया तो इससे क्या होता है जो शीशे के particles होते हैं वो कही न कही medicines में भी चले जाते हैं injection के द्वारा body में चले जाते हैं जिससे के बहुत जादा pain होता है या कुछ करते हैं कि जो catchy होती है इसका इस्तमाल करके ये तोड़ देती हैं से तो ये एक तरीकों से गलत तरीका होता है मैं आपको बताओंगा कि जादा तर जो एमपल्स होती है वो इसी type के होती है एक होता है कि उस पर निशान होता है ये देखिए आप निशान होता है और एक जो होता है कि इस पर ये dotted होता है और एक होता है कि जिस पर कुछ भी नहीं होता है तो आखिर इनका क्या मतलब होता है कि ऐसा क्या है तो जिस पर डॉट होता है बड़ा आसान होता है कि ये एमपल तोड़ना थोड़ी सी मसकत करना पड़ता है लेकिन बहुत सेव होता है कोई परिशानी प्रिसेंट को नहीं आएगी तो जिस पर dot होता है इसका मतलब होता है कि यहां से यह तूटेगा और यहां से जो company ने बनाया है वो यहां से क्या है यहां से इसका glass है वो बीक है तो आप अगर कोई कपड़े का इस्तमाल करेंगे जैसे मैं आपको यह दिखा दूँगे यह देखिए यह बड़ी आसानी से तूट गया कोई भी परिशानी नहीं होगी तो डॉट का मतलब होता है अगर आप इसको ऐसे करके प्रेस करेंगे तो यहां से यह तूट जाएगा लेकिन इसके लिए बड़ी आसानी से क्या करना है हम यह थोड़ा सा कट इस पे ऐसे करके दूसरे एंपल से हलका सा कट लगा लेते हैं इसको एक दो बार इसको घिस देते हैं और फिर यह करने के बाद में कपड़े का इस्तमाल करना है ये dot के लिए ऐसे करके लेंगे और इसको ये ये का देंगे ये देखो बड़ी आसानी से तूट गया है और कोई भी शीशा इधा से उधा नहीं आया है जिससे की कोई percent को दिक्कत नहीं होगी अब आगे आपका तीसरी category का इस पे ना तो कोई dot होता है ना ही कोई निशान होता है ये अगर ऐसे तोड़ेंगे तो ये तूटेगा नहीं तो इसमें यही हमें process अपनाना है इसके लिए यहां जो इसकी गर्दन होती है नेक होती है इसको यहां से यह रगड़ना है दूसरे एंपल से दो तीन बार ऐसे कर लिए इसको और ये इसको कपड़े से पकड़के और ये पकड़ देना ये देखो बड़ी आसानी से तोड़ गया और इसमें कोई भी नुकसान नहीं है ना आपके हाथ में शीशा लगेगा ना आपके हाथ में कोई दिक्कत होगी तो ये देखिए आप जो मैंने तीनों क्रेटेगरी के है ये बड़ी आसानी से तोड़ दि हैं तो कैसी लगी आपको यह जान करी हमें नीचे कमेंट्स करके बताए यदि आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सबस्टाइब कर लेना वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना